Hello guys, welcome back to your favourite channel logical fantasy trick. दोस्तों इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं इमर्जिंग टीम्स एशिया कप का जो ये मैच होने वाला है इंडिया ए और बांग्लादेश ए टीम के बीच में। अब इस वीडियो के अंदर दोस्तों ये जो टीम, जो दो टीम खेलने वाली है ना, इस दोनों टीम के अंदर से आपको बहुत सारे प्लेयर के बारे में पहले से पता होगा और आज जो नए प्लेयर होने वाले हैं जिनको आप नहीं जानते हो या फिर जिनको आपको जानना चाहिए उनके बारे में हम आपको डिटेल में बताने की कोशिश करने वाले हैं इस वीडियो में। उसके बाद दोस्तों आपको पिच रिपोर्ट बताएंगे, फिर मैं आपको कैप्टन वाइस कैप्टन का कंटेंडर बताने वाला हूं, फिर मैं बताऊंगा आपको ग्रैंड लीग का पिक किसको लेकर चलना है और उसके बाद सात फिक्स प्लेयर भी बताने वाला हूं। तो ये सारी बातें मैं इस वीडियो में आपको कवर करता हुआ चलूंगा। सो शुरू करते हैं वीडियो को। ये दूसरा सेमीफाइनल मैच होने वाला है, अब कुछ ही मैच बच गए हैं, अब फाइनल के कगार पे हम पहुंच ही जाएंगे। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको पूरी डिटेल्स में सारे सब कुछ बताने की कोशिश करने वाला हूं। पांच वो ग्रैंड लीग के पॉइंट जिसको हमेशा ही यूज आप करने के बाद अच्छे बेनिफिट्स में रहने वाले हैं उसको भी शेयर करेंगे। सबसे पहली चीज इसके अंदर पिच रिपोर्ट शेयर करूंगा, फिर टीम कॉम्पोजिशन, फिर team combination, captain vice captain और फिर टीम का स्ट्रक्चर। ये सब क्या होने वाला है वो सब हम देखेंगे। फिर एक एक करके दोनों सेक्शन से हम आपको बताएंगे किस प्लेयर को हमें अपनी टीम में लेकर के चलने चाहिए। दोस्तों पिच रिपोर्ट की अगर मैं बात करूं तो ये जो स्टेडियम होने वाला है प्रेमदासा स्टेडियम कोलंबो का, इसके ऊपर जरा डिटेल्स में आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा ये जो वेन्यू है ना ये एक डिसेंट वेन्यू है। ना बहुत ज्यादा हाई स्कोरिंग मैच होते हैं ना बहुत ज्यादा लो स्कोरिंग मैच होते हैं। अगर हम विकेट फॉल्ट्स की बात करें तो आप पाएंगे कि लगभग लगभग दोनों डिपार्टमेंट को सिमिलर सा जो है एडवांटेज मिलता दिखाई देता है। थोड़ा सा पेसर्स का जो पलड़ा है वो भारी रहता है, तो यहाँ पर क्या है ना आपको जो अपनी टीम को सॉरी स्पिनर का जो पलड़ा है वो भारी रहता है। तो जो भी आप टीम क्रिएट करें उसमें आप चूंकि क्या है ना आखिरी के छियासठ मैच में अड़तीस विकेट स्पिनर से निकाले, तो यहाँ पर जो है ना स्पिनर को हमें ध्यान देकर के चलना है, क्योंकि स्पिनर जो है वो डोमिनेट करते यहाँ से दिखाई दे सकते हैं। अगर हम बात करें मौसम की यार तो वेदर जो है वो आज भी रेनी रहने वाला है, यानी बारिश का मौसम रहने वाला है। तो ये सब मैचेस जो है वो बहुत ज्यादा रिस्की हो जाते हैं जब भी बारिश के मैच होते हैं, क्योंकि ओडीआई टाइप के मैच होते हैं। तो इसीलिए जब भी बारिश हो तो आपको लोएस्ट इन्वेस्टमेंट लेकर के चलना है और वो जो भी अपडेट होंगे वो सब मैं आपको TELEGRAM पे अपने कवर करूंगा कि बारिश होगी नहीं होगी। एज ऑफ now बारिश होने के चांसेस बहुत ज्यादा है, तो ये बात ध्यान दीजिएगा। कैप्टन वाइस कैप्टन जो आपको बनाना है ऑलराउंडर और बैटिंग, ये दो सेक्शन ऐसे हैं जहां से आपको कैप्टन वाइस कैप्टन बना करके चलने चाहिए। वहीं अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो केवल एक स्ट्रक्चर पे आपको आज टीम क्रिएट करना है और वो है वन थ्री थ्री फोर का। एक ही विकेट कीपर के साथ जाने हैं, तीन विकेट कीपर आपको नजर जरूर आएंगे विकेट कीपर सेक्शन में, लेकिन लेना आपको एक ही विकेट कीपर है, ये बात ध्यान दीजिएगा। आगे अगर हम बात करें दोस्तों दोनों टीम के प्लेइंग इलेवन की, तो ये आपकी स्क्रीन पे इंडिया टीम का प्लेइंग इलेवन, जहां मैं ज्यादा वक्त आपका लूंगा नहीं। वही अगर हम बात करें बांग्लादेश टीम की प्लेइंग इलेवन, तो ये आपके स्क्रीन पे। अब इसमें जो प्लेयर्स है जो मैक्सिमम ओवर करते हुए दिखाई देने वाले हैं और जो ज्यादातर जो है शुरुआत के ओवर डालेंगे और डेथ के अंदर ओवर डालेंगे मैक्सिमम ओवर, उनको ध्यान में रखते हुए प्लस में स्पिनर को एडवांटेज है उनको ध्यान में रखते हुए ही हम बॉलिंग सेक्शन से आपको सजेस्ट करने की कोशिश करेंगे, यहाँ से जो भी बॉलर्स होंगे प्लस यहाँ से जो भी ऑलराउंडर होंगे उन सबको। तो ये बात ध्यान देना। बाकी हम चलिए एक एक करके सारे प्लेयर के बारे में बता, बताना शुरू करते हैं। और सबसे पहले आपको विकेट कीपर सेक्शन से बताता हुआ चलता हूं। सबसे पहली बात अगर आप देखेंगे दोस्तों इंडिया टीम की तरफ से जो प्लेयर है वो है गाइस ध्रुव जुरेल। अब ध्रुव जुरेल के ओवरऑल परफॉर्मेंस अगर आप देखेंगे तो आपको बहुत कमाल का दिखेगा।
रिसेंटली फॉर्म की अगर मैं बात करूं तो पिछले दो मैच से ये काफी बढ़िया करते आ रहे हैं और दोनों के दोनों मैच में इन्होंने अपनी जगह जो है ड्रीम टीम के अंदर बनाई है। तो इंडिया अगर पहले बैटिंग कर रही होगी तो उस सिनेरियो के अंदर आज भी पहले इनिंग की बैटिंग में आप इस प्लेयर को अपनी टीम में जरूर लेकर के जाना। अगर हम बांग्लादेश की टीम से बात करें तो यहाँ पर दो प्लेयर है, अकबर अली की पहले बात कर लेता हूँ। और अब अकबर अली को देखेंगे तो इन्होंने ओवरऑल परफॉर्मेंस इनका अगर आप देखें तो उतना अच्छा नहीं दिखेगा। साथ में ओडीआई फॉर्मेट का मैच है तो रिसेंटली फॉर्म भी उस तरीके का दिखाई नहीं दे रहा जिस तरीके के स्कोर इनको करने चाहिए थे। ओडीआई फॉर्मेट में अगर कोई प्लेयर पंद्रह बीस रन बना रहा है वो आउट ऑफ फॉर्म समझ कर चलिए कि वो चल रहा है, तो इसीलिए आप इनको यहाँ से सीधे सीधे छोड़ के चलिए। Zakir Hasan would be better option, another better option from wicket keeper section. Reason उसका यह है क्योंकि ओवरऑल परफॉर्मेंस भी इनका कमाल का है। आखिरी के तीन चार मैच के अंदर देखें तो इन्होंने अच्छी खासी अच्छे खासे स्कोर के साथ ड्रीम टीम में जगह भी बनाई है। तो बांग्लादेश एक ही टीम से अगर पहले बैटिंग करने आए बांग्लादेश एक ही टीम, तो आप इस प्लेयर को भी प्रेफर करके चल सकते हो। अगर हम बात करें दोस्तों बैटिंग सेक्शन से किसको लेके चलना है, तो इंडिया टीम से मैं सबसे पहले बात करने वाला हूं साई सुदर्शन की। अब साई सुदर्शन के बारे में बताऊं इससे पहले आप लोगों से एक चीज कहना चाहूंगा, जो लोग भी चैनल पर नए हैं प्लीज मेक श्योर करिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि अभी आने वाले हैं बहुत बड़े बड़े लीक्स जिसको हम कवर करने वाले हैं। प्लस जो लोग भी नए होंगे वो चैनल से तो जुड़ना ही है, साथ में TELEGRAM से जुड़ना है आपको, क्योंकि TELEGRAM पे आपको फाइनल टीम प्रोवाइड करता हूं। फाइनल टीम वहीं पे आती है, फाइनल जो भी अपडेट होते हैं वो सब वहीं पे आते हैं, तो ये बात आप ध्यान देकर के चलिएगा। वही अगर हम दोस्तों आगे बात करें यहाँ पर बैटिंग सेक्शन से, तो यहाँ पर इंडिया ए की टीम से साई सुदर्शन की मैं बात कर रहा था। साई सुदर्शन बहुत कमाल के प्लेयर है। अभी आपने इनके परफॉर्मेंस आपने टीएनपीएल के अंदर देखा, आपने इनका आईपीएल के अंदर देखा, गजब के प्लेयर है ओवरऑल देखे तो अभी भी फॉर्म में चल रहे हैं, तो डेफिनेटली एक मस्ट पिक रहेंगे। पहले इनकी बैटिंग में आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी लेके जाइए। निकिन जोस की अगर मैं बात करूं, ग्रैंड लीग के सबसे क्रूशियल प्लेयर में से एक होने वाले हैं आज भी, इनको आप अपनी टीम में डेफिनेटली बैक करिएगा। ये काफी अच्छा करके किसी भी सिनेरियो में आपको दे सकते हैं, क्योंकि बैटिंग सेक्शन से दूसरा यही खिलाड़ी है जिसपे मैं ज्यादा भरोसा करके चल रहा हूं। हमें यश दुल पे भी उतना भरोसा नहीं होता है जितना कि निकॉन जोस पे होता है, निकिन जोस पे, तो इनको अपनी टीम में जरूर ट्राई करिएगा। यश दुल की अगर मैं बात करूं यार तो प्लेयर बहुत कमाल के, शतकीय पारी के बाद वो लंबी पारी आई नहीं है। अगर आप चाहो तो ग्रैंड लीग की टीम में लेकर के जा सकते हो, अदरवाइज छोड़ करके ही चलना। और मैं तो सजेस्ट करूंगा अगर आप दो से ज्यादा टीम क्रिएट कर रहे हैं तो रियान पराग में यश दुल में डिफरेंशियल लेके जाना, क्योंकि रियान पराग के भी ओवरऑल परफॉर्मेंस देखेंगे आपको बहुत इंप्रेसिव दिखेगा, लेकिन रिसेंटली फॉर्म में है नहीं है, तो आप इनको रियान पराग पे रिस्क लेकर के चल के छोड़ के चल सकते हो। बांग्लादेश ए टीम की बात अगर करें तो मोहम्मद नईम नजर आते हैं। अब ये एक लेफ्ट हैंडर है। मोहम्मद नईम के ओवरऑल परफॉर्मेंस अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा नईम शेख इनका पूरा नाम है। रिसेंटली ये काफी स्ट्रगल कर रहा है, एक मैच में जरूर इन्होंने अच्छा कर रखा है और ओवरऑल परफॉर्मेंस अगर आप देखेंगे तो ओडीआई फॉर्मेट के हिसाब से लिस्टे के भी कुछ मैचेस इन्होंने खेले जहां बहुत अच्छा स्कोर नहीं दिख रहा है, तो आप इनको यहां से छोड़ करके चल सकते हैं। तंजीद हसन की अगर मैं बात करूं यार तो तंजीद हसन एक ऐसे खिलाड़ी है जिनको ओवरऑल परफॉर्मेंस अगर आप देखेंगे या आपको ठीक ठाक सा दिखेगा और रिसेंटली भी काफी फॉर्म में दिखाई देंगे। ये और बात है आखिरी मैच के अंदर स्कोर नहीं कर पाए, लेकिन प्लेयर अच्छे हैं, आप इनको ग्रैंड लीग की टीम में वापसी कर सकते हैं, जीएल पिक के तौर पर अपनी टीम में लेकर के जा सकते हो। और मैं तो यही सजेस्ट करूंगा कि आप इस प्लेयर को मोहम्मद नईम के साथ में डिफरेंशियल लेकर के जा सकते हो। उसके बाद दोस्तों महमूद महमूदुल हसन रॉय की अगर मैं बात करूं, एम हसन रॉय, ये काफी फॉर्म में चल रहा है, अपने करियर के सबसे पीक पे चल रहा है। आखिरी मैच में भी बहुत अच्छा परफॉर्म किया था इन्होंने। और मैं आपको यही सजेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप स्मॉल लीग की टीम क्रिएट कर रहे हो तो इनको तो बिल्कुल भी ड्रॉप करने का रिस्क नहीं लेना। और सामने वाली टीम में चूंकि ये बॉलिंग भी करते दिख सकते हैं, साई सुदर्शन आपको नजर आते हैं जो कि लेफ्ट हैंडर है, तो डेफिनेटली एक मस्ट पिक हो जाता है आज की इस मैच के लिए भी। लेकिन बॉलिंग अगर करेंगे अपने स्पेल का कम से कम दो तीन ओवर तो ये इनके लिए ज्यादा एडवांटेजेबल रहने वाला है। तो तभी आप इनको अपनी टीम में सीवीसी में लेकर के जाना, अदरवाइज अपनी टीम में लेना, बट कैप्टन वाइस कैप्टन में लेकर के नहीं चलना, वो ज्यादा बेहतर ऑप्शन रहेगा। ऑलराउंडर सेक्शन से अगर मैं बात करूं यार इंडिया टीम से, मैं सबसे पहले अभिषेक शर्मा की बात करूंगा। अब अभिषेक शर्मा जो बैटिंग बॉलिंग दोनों से बैकअप देगा आपको, डेफिनेटली बैक करिए। रिसेंटली फॉर्म में भी, ओवरऑल परफॉर्मेंस भी काफी कमाल का है। पहले बैटिंग में आप इनको जरूर लेकर के जाइएगा। निशांत सांधू की अगर मैं बात करूं यार, अगले खिलाड़ी है। अब इस प्लेयर के ओवरऑल परफॉर्मेंस अगर आप देखेंगे तो ये आपको उतना इंप्रेसिव नहीं दिखेगा, लेकिन रिसेंटली इन्होंने जो किया है वो बहुत कमाल का हमें दिखाई दे रहा है। यानी रिसेंटली ये काफी फॉर्म में नजर आ रहा है, बॉलिंग से भी बढ़िया करते आ रहे हैं, तो डेफिनेटली आप इनको बैक कर सकते हैं। सेकंड बॉलिंग के अंदर ये काफी बढ़िया पिक रह सकते हैं। नीतीश रेड्डी की अगर मैं बात करूं तो स्ट्रगल कर रहे हैं अपने फॉर्म से, आप इनको छोड़ करके चल सकते हो। आर एस हंगारकेकर की बात अगर मैं करूं तो देखिए ये जो जिस टाइप के प्लेयर है ना, उस टाइप से इनको आ, मतलब अपनी टीम में हर मैच के अंदर लेकर के जाना प्रॉफिटेबल नहीं होगा। अब आखिरी मैच के अंदर जो इन्होंने विकेट निकाले उसके वजह से लोग इनको वाइस कैप्टन कैप्टन में भी लेके जा रहे हैं, लेकिन आपको ये गलती नहीं करनी है। आपको अगर अपनी टीम में लेना भी हो तो पहले बॉलिंग के अंदर ही लेकर के जाना, और उसके बाद आप अपनी टीम में जब लेके जाओ तो कैप्टन वाइस कैप्टन में कोशिश करना इनको नहीं लेके जाने का। बांग्लादेश टीम की बात, क्योंकि प्लेयर के परफॉर्मेंस अगर आप देखेंगे तो आपको उस तरीके के इंप्रेसिव दिखाई नहीं देंगे। सैफ हसन की बात करें, एक ऑफ ब्रेक बॉलर है बांग्लादेश की टीम की तरफ से। अब ये खिलाड़ी काफी क्रूशियल रोल प्ले करके दे सकते हैं। इस प्लेयर को आपको आज की इस मैच के अंदर डेफिनेटली लेकर के जाना चाहिए, बट रिसेंटली चूंकि फॉर्म में है नहीं और मैं मान के चल रहा हूं कि यहां से बैटिंग सेक्शन से जो है ना आपको महमूदुल हसन रॉय भी बॉलिंग करते दिखाई दे सकते हैं। तो ये बात ध्यान देते हुए हम इस प्लेयर पर रिस्क लेने वाले हैं और अपनी टीम से छोड़ करके चलने वाले हैं। उसका रीजन क्या है, हमारे पास दूसरा ऑफ ब्रेक बॉलर जो है वो है मेहदी हसन, जो कि काफी बढ़िया फॉर्म में चल रहा है एंड इन, इनके ओवरऑल परफॉर्मेंस भी देखेंगे तो विकेट टेकिंग अटैकिंग अंदाज में बॉलिंग करते हैं, तो डेफिनेटली एक मस्ट हैप्पी रहेंगे। ऑफ ब्रेक बॉलर भी है, सेकंड बॉलिंग के अंदर भी मस्त रहेंगे, लेकिन मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा इनको अपनी टीम में फिक्स ही लेके जाइए, वो ज्यादा बेहतर ऑप्शन रहेगा। सौम्य सरकार की बात करें, सबसे ट्रस्टेड ऑप्शन में से एक रहने वाले सौम्य सरकार आज की इस मैच में बांग्लादेश की टीम से अगर किसी ऑलराउंडर को लेना चाहे तो डेफिनेटली आप इनको बैक करिएगा। सौम्य सरकार कोई और बात है कि बीच में एक मैच इनका खराब गया था, लेकिन प्लेयर काफी कमाल के हैं, आप इनको अपनी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन में भी लेके चल सकते हो। बॉलिंग सेक्शन से दोस्तों अगर मैं बात करूं तो इंडिया ए की टीम से मैं, मेरे पास है मानव सुथर। ये स्पिनर की कैटेगरी में आने वाला खिलाड़ी काफी कमाल के प्लेयर में से एक है। डेफिनेटली अगर इस प्लेयर को अगर आप अपनी टीम में लेकर के जाएंगे आपको प्रॉफिट ही होगा। उसका रीजन क्या है, रिसेंटली अभी बहुत अच्छे फॉर्म में अपने स्पेल का मैक्सिमम ओवर भी करते हैं और आप इसको सेकेंड इनिंग की बॉलिंग जब भी ये करते हैं तब ये काफी बढ़िया करते दिखाई देते हैं। तो सेकेंड बॉलिंग के अंदर आपकी टीम के ये फिक्स प्लेयर ही होने चाहिए।
हर्षित राणा आज के मैच के ग्रैंड लीग पिक के तौर पे लेकर के जाना इनको, क्योंकि इस खिलाड़ी के अंदर जो पोटेंशियल है ना वो शायद ही किसी प्लेयर के अंदर आपको दिखेगा आज के इस मैच में बॉलिंग सेक्शन से, ठीक है। तो डेफिनेटली एक मस्ट है पिक प्लेयर, और रिसेंटली फॉर्म को देखेंगे तो वहां इन्होंने गुच्छों में विकेट निकाले हैं, आराम से लेके जाइए। बांग्लादेश ए टीम से अगर मैं देखूं यार तो यहां पर ना रकीबुल हसन नजर आते हैं, तंजीम हसन साकिब है, रिपॉन मंडल है। रकीबुल हसन की अगर मैं बात करूं यार तो रकीबुल हसन एक ऐसे खिलाड़ी है जिनके फॉर्म को देखेंगे ये बहुत इंप्रेसिव आपको दिखाई देगा, और इन्होंने जो विकेट निकाले हैं वो अच्छी अच्छी जगह पे निकाल, मतलब कि मैक्सिमम ओवर करते दिखेंगे आपको डेथ के अंदर भी, आखिरी के दस ओवर में, शुरुआत के दस ओवर में, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, आराम से लेकर के जाइएगा। वही हम तंजीब हसन साकिब की बात करें यार तो तंजीब हसन साकिब एक ऐसे खिलाड़ी है जिनके ओवरऑल परफॉर्मेंस अगर आप देखेंगे रिसेंटली बहुत अच्छे फॉर्म में है। पहला मैच ये नहीं खेल पाए थे, लेकिन आप इनको पहले बॉलिंग के अंदर डेफिनेटली बैक करिए, ये बहुत अच्छा करके दे सकते हैं, क्योंकि इनके इनका जो शैली है ना बॉलिंग करने का वो बहुत इंप्रेसिव है और अपने स्पेल का लगभग मैक्सिमम ओवर करेंगे। रिपॉन मंडल, अब इसके बाद इसकी बात अगर मैं करूं यार तो ये ना ज्यादातर ओवर इनके करते रहते हैं, बट प्लेयर बहुत अटैकिंग है, विकेट टेकिंग नेचर के बॉलर है। रिसेंटली फॉर्म को देखें तो पिछला दो मैच इनका उतना अच्छा नहीं गया, तो इसलिए मैं इन पर रिस्क लेने वाला हूं और इनको अपनी टीम से छोड़ के चलने वाला हूं, क्योंकि इनको इनके ओवर्स करते रहते हैं। अगर आप लेना चाहो तो ग्रैंड लीग की टीम में पहले बॉलिंग के अंदर लेकर के जा सकते हो। अब मैं गाइस यहां से जो चीजें बताने वाला हूं उसको ध्यान से सुनना। सबसे पहली बात मैं ग्रैंड लीग पिक बताने वाला हूं, यहां से कम से कम दो या तीन प्लेयर आपकी हर टीम में होने चाहिए। ये जो प्लेयर्स होते हैं इनके पास अपॉर्चुनिटी होता है, बट इनको मैक्सिमम लोग इग्नोर करके चल रहे होते हैं। रियान पराग को, जेड हसन को, एन जोस को, एम सुतर को और आर मंडल को, इनको आपको अपनी टीम में डेफिनेटली यहां से कम से कम दो दो प्लेयर तो लेने ही चाहिए। उसके बाद दोस्तों अगर मैं बात करूं कैप्टन एंड वाइस कैप्टन की, तो यहां पर सबसे पहले आपकी स्क्रीन पे साई सुदर्शन को कैप्टन वाइस कैप्टन में लेके चलिए, समय सौम्य सरकार को, अभिषेक शर्मा, आर अंगेकर को सब बहुत ज्यादा लोग लेके जा रहे हैं, आपको लेके नहीं जाना है। एच राणा को, एम हसन रॉय को, एन सांधू को, इनको आपको सीवीसी में लेकर के जाना है ग्रैंड लीग के तौर पर। अब बात कर लेते हैं फिक्स किसको लेके जाना है, आपकी टीम के फिक्स प्लेयर कौन होने चाहिए वो देखते हैं। अब यहां तक दोस्तों वीडियो देख रहे हो तो दोस्तों में शेयर जरूर कर देना अपने फ्रेंड सर्किल में, ताकि उनको भी सही मैच का इंफॉर्मेशन मिल सके सही तरीके से। फिक्स प्लेयर के तौर पे साई सुदर्शन विकेट कीपर से जिनकी भी पहले बैटिंग है, चाहे ध्रुव जुरेल की और या जेड हसन की, अकबर अली को तो ड्रॉप ही करना। अभिषेक शर्मा को, एच राणा को, समय सरकार को, एन सांधू को और एम हसन रॉय को, ये हमारे फिक्स प्लेयर है। बाकी के चार प्लेयर मैं आपको ऑलरेडी ऊपर एक्सप्लेन कर चुका हूं, प्लीज कंसिडर करिए उसको, ऊपर जाकर के सेक्शन वाइज जरूर सुनिए। डायरेक्ट यहाँ पे वीडियो देख रहे हो तो मैं आप सबसे विनती ही कर सकता हूँ कि आप एक बार प्लेयर के बारे में जरूर सुनिए, इससे आपको बहुत आइडिया लगता है, आप क्रिकेट सीखते हो, फैंटेसी सीखते हो, उनसे बहुत आइडिया लगेगा। अगर इसके अलावा कोई डाउट रह जाते हैं तो कॉमेंट करके हमें जरूर बताना। फिलहाल वीडियो में इतना ही गाइस, मैं मिलूंगा आपसे ऐसे किसी लॉजिकल वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy and bye bye.